So problem 2 हमारे पास equation of vertical and horizontal ellipses question परते हैं find the center the vertices and the foci of the ellipse given by the equation 4x square minus 16x plus 25y square plus 200y plus 316 is equal to 0 also draw its graph अब देखते हैं हमारे पास जो equation given है equation of ellipse पहले मैं लिख लूँ यहां पर equation of eq for equation of ellipse ellipse की equation जो है वो क्या है 4x square minus 16x plus 25y square plus 200y plus 316 is equal to 0 ठीक है अब सबसे पहले तो हम इसको standard equation में लिखते हैं standard equation of ellipse with center h के यानि अगर center h के हो तो यानि center origin पे ना हो तो फिर इसकी equation किस्ता से बनती है तो उसमें हम क्या करते हैं करने कि हम यहां पर इसका square complete करते है square इसका 4x square minus 16x का भी square complete करेंगे 25y square plus 200y का भी square complete करेंगे क्योंकि हमारे पास क्या होगा x minus h whole square our a square plus y minus k whole square our b square is equal to 1 यह क्या है standard form of ellipse है जब standard form of ellipse है जब जो center है with center at with center at h k h for abscissa यानि h abscissa के लिए के ordinate के लिए अब इस form में लेकर आने के लिए चुक्के x minus h यह whole square में तो इसका मतलब है इसलिए मैं कहरा होगा यहां पर इसका square complete कराएंगे तो कैसे होगा जैसे अगर आप देखें तो यह बन जाएगा 4x square 4x square के मैं कहा लिए सकता हूँ चलें 2x का whole square यह मेरे पास बन गया a square minus देखें 2 a b कितना होता है 2 into a है 2x और तो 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 4 और 16 लेकर आने के लिए मुझे यहां पर क्या multiply करना मड़ेगा 4 सही तो minus 16x इसका मतलब है b यह क्या बन कِ देखें यहां पर यह मेरे पास a यह मेरे पास 2 था यह a है यह b है तो b कितना है 4 इसका मतलब है 4 का square मैं यहां पर add करूंगा और equality के दूसरी तरफ 4 का square मैं subtract भी करूंगा दूसरी तरफ बी add करूंगा चलें मैं यहां पर 25 को देखूं तो इसमें, यानि ये एक हो गया, यानि X का स्क्राइब कम्प्रीट हो गया, फिर Y का करने के लिए 5Y स्क्राइब, A स्क्राइब, प्लस 2 इंटू 5Y, ये कितना हो गया, 10Y लेकिन ये 200 है, तो किस से मल्टिप्लाइब करेंगे 20 से, इसका मतलब है, अगर मैं B 20 रखूं यहां पे, तो तब ये बनेगा 200 वाई, इसका मतलब 20 स्क्राइब मुझे इधर भी आड़ करना पड़ेगा, और 20 स्क्राइब मुझे इधर भी आड़ करना पड़ेगा, अब बच्किया बीचे, 316 इसको हम क्या करते हैं, इसको हम लेफ्ट हीट पी ले आते हैं, तो यह बन जाएगा माइनस 316, ठीक है, यहां दक बात क्लियर होगी, अब हम देखते हैं कि अगर इसको मैं परफेक्ट स्क्राइब में लिखता हूँ, तो मारे पास क्या बन जाएगा, यह देखे, a माइनस b whole square, तो a कितना है, 2x माइनस 4 का whole square, जब के यहां पर देखे, बन जाएगा 5y, plus 20 का whole square, is equal to, 20 का square 400, plus 16, minus 316, तो 416 माइनस 316 कितना बन जाएगा, 100, यह तो बनके 100, यहां से गर मैं 2 common ले लूँ, तो 2 common आ जाएगा x-2 का whole square, और यहां से 5 common ले लूँ तो आ जाएगा y plus 4 का whole square, अब अगर आप देखें तो 2 का square, अगर मैं 2 का square लग कर लूँ तो बन जाएगा 4 into x-2 का whole square, plus 5 को square 25 into, अब देखें y plus 4, हमारे पास जो form है वो क्या है y minus के, अब plus को किस्ते से लिखा जा सकता है, y minus minus 4 का whole square is equal to 100, अब इस side पर हमें क्या चाहिए होता है, 1, तो मैं through out अगर मैं 100 से डिवाइड कर दूँ, इसको भी 100 से डिवाइड कर दूँ, इसको भी 100 से डिवाइड कर तो मेरे पास क्या बन जाएगा, ये 1 बन जाएगा, ये मेरे पास किसके बराबर आजाएगा, 1 के, तो ये है मारे पास 1, ये है 25, 125, 25, 4s are 100, तो y minus minus 4 whole square over 4, plus x minus 2 whole square, और 4 1s are 4 25s are, तो by 25, ये मारे पास आज है कि 25 का, x minus 2 का whole square, अबर 5 का square, 5 square, plus y minus minus 4 whole square, और 2 का square is equal to 1, अब अगर आप देखें तो अब ये हमारे पास standard form में आ गई, अब हमारे पास ये किस form में आ गई, standard form में आ गई, अब यहां से मुझे मालूम करना है, क्या मालूम करना है, question अगर आप देखें, तो मुझे मालूम करना है जी, फोसाई, यानि इसके फोसाई, उसके बाद मुझे vertices मालूम करना है, मुझे इसका center मालूम करना है, और उसके बाद इसको मुझे draw भी करना है, तो सबसे पहले हम देखते हैं, सबसे पहले हम देखते हैं, कि center, center कहां पे है, तो for center of for और सबसे और हम यह भी देख सकते हैं कि क्या यह vertical होगा ellipse यह horizontal ellipse होगा तो चुके अगर आप देखें तो major axis यानि major axis A चुके यहां पर यह A के सूरत में यह क्या है A अब चुके A जो है वो is equal to 5 है B जो है वो is equal to 2 है अब चुके A is greater than B B है और A जो है वो X के नीचे है B, Y के नीचे इसका मतलब है यह एक horizontal ellipse होगा यह एक horizontal ellipse होगा और minus 2 और minus 4 यह है यह यह Y minus minus 4 जिसकी वज़े से हमें पता चला कि इसका center जो है वो भी origin पे नहीं है इसका center भी origin पे नहीं है तो अब लेखते हैं इसका center कहां पे है तीक है for center for center for center आप क्या लिखेंगे जी हम लिखते हैं जी X minus 2 चुके अगर मैं suppose कर लूँ चलें for center suppose suppose मैं कर लेता हूँ X minus 2 is equal to 0 है sorry is equal to capital X है तीक है और इसी तरह से Y plus 4 जो है यह Y minus minus 4 जो है यह किस के equal है यह किस के बराबर है यह capital Y के बराबर है तो यह किस सूरत में बन जाएगी इसकी equation नहीं equation number 1 की क्या शकल आजाएगी equation number 1 आजाएगी X capital X square capital X square our 5 square plus capital Y square our 2 square is equal to 1 अब अगर आप देखे तो यह मैं इसको इस formula हैं कि हम first कर लेते हैं कि first करें capital X और capital Y का Y जो हो 0 पे है अगर 0 पे हैं तो force एंटर क्या हो जाएगा capital X भी 0 और capital Y भी 0 तो मैं लिखूंगा capital X is equal to 0 और capital Y is equal to 0 अब capital X है किसके equal X minus 2 के equal X minus 2 is equal to 0 capital Y है Y minus minus 4 is equal to 0 तीक है तो यह बन जाएगा X is equal to 2 और Y is equal to minus 4 minus से minus plus होगा तो जिदा कि फिर हो जाएगा minus 4 इसका मतलब है इसका center कहाँ पे होगा H यानि H के H के जो इसका center है वो कहाँ पे होगा वो होगा किस पे H जो है वो 2 है और Y कितना है minus 4 तो यह तो आगए इसका center अब अगले lecture में हम इसको continue करते हैं और देखते हैं कि इसके vertices और forci वो क्या होंगे और इसको किस तरह से graph किया जाएगा जो किस अबगा